हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज है फ्रेंड्स आज का क्लास, पिछला वीडियो में क्लास हुआ था फ्रेंड्स, ये एसी साइड का फ्रेंड्स, यहाँ से येलो येलो लाइन जो दिख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक। आज डीसी साइड का क्लास है फ्रेंड्स। डीसी साइड में क्या बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, डीसी साइड में कंपोनेंट का बाद में बाद में बताएंगे। अभी कि डीसी साइड में वोल्टेज कहाँ कहाँ चेक करना पड़ता है आपको। जब चार्जर खोलेंगे आप पहले वोल्टेज कहाँ चेक करेंगे, जहाँ पे डीसी का वायर लगा हुआ फ्रेंड्स, एक फ्यूज लगा हुआ है, उसी का बगल में बाहर साइड देखिए यहाँ पे यहाँ पे एक जीना लगा हुआ है दस वोल्ट का, एक बारह वोल्ट का, एक ऑन के रजिस्टर का थ्रू, एक ऑन के सिक्स वाट रजिस्टर लगा हुआ है। ये देखिए ये वन के एक रजिस्टर, ये एक रजिस्टर, इसका नीचे सिर्फ ये ये, ये नीचे देखिए दो जीनर लगा हुआ है, डायोड, जीना डायोड, एक दस वोल्ट का एक बारह वोल्ट का फ्रेंड्स, ठीक है। सबसे पहले डीसी लगाने का बाद यहाँ पे दस वोल्ट और बारह वोल्ट चेक करने का, ठीक है फ्रेंड्स। दस वोल्ट और बारह वोल्ट चेक करने का, दस वोल्ट कौन सा है, ये बाहर वाला, बारह वोल्ट कौन सा है, ये अंदर वाला। ये बारह वोल्ट और दस वोल्ट जाता कहाँ, दस वोल्ट और बारह वोल्ट जाता कहाँ है। बारह वोल्ट जो है ये देखिए लाइन पकड़ते आएंगे आप, ठीक है, लाइन पकड़ के पकड़ के आएंगे, ये जा रहा है इधर से, ये देखिए ये जा रहा है इधर से, एक ट्रांजिस्टर का थ्रू इधर में पास हुआ, यहाँ से यहाँ पे एक जंपर लगा के यहाँ पे गया। देखिए यहाँ से ये बारह वोल्ट ना दस वोल्ट, ये देखिए ये ये बारह वोल्ट, ये बारह वोल्ट, ये दस वोल्ट, ये बारह वोल्ट जो आया है इधर से, इधर से ये बारह वोल्ट गया यहाँ पे अंदर वाला, अंदर वाला बारह वोल्ट यहाँ से आके यहाँ पे आया, यहाँ से जंपर होके इधर गया। इधर एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है फ्रेंड्स, इधर एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, तो उसका बाद ट्रांजिस्टर लगा के ये ट्रांजिस्टर को ऑन करता है ये छोटा सा एक बोर्ड। अगर ये, ये आपको यहाँ बारह वोल्ट मिल रहा है फ्रेंड्स, इसमें नहीं मिल रहा है, इसको आप शॉर्ट कर दीजिए, नो प्रॉब्लम। इसको क्यों लगा के रखा कंपनी, क्योंकि कंपनी का रूल्स है, हम लोगों को मिस्त्री के लिए वो अगर ये थोड़ा सा सर्किट ख़राब हो जाएगा तो हम लोग कर नहीं पाएंगे, कंपनी से सर्विस होकर आएंगे, इसीलिए, ठीक है फ्रेंड्स। इसका ज़्यादा कोई काम नहीं है, आप शॉर्ट कर देंगे तो भी चार्जर चलेगा। ओके फ्रेंड्स, उसका बाद यहाँ पे बारह वोल्ट गया, इसको स्विचिंग कर, करने के बाद, ये ट्रांजिस्टर स्विचिंग करने के बाद इसमें बारह वोल्ट आया, ये बारह वोल्ट चला गया इधर में, ये पैंतीस पच्चीस आईसी का तेरह नंबर और पंद्रह नंबर पिन में, और वही बारह वोल्ट आया, एक चार सौ इकतीस ट्रांजिस्टर है इस ट्रांजिस्टर पे, ठीक है फ्रेंड्स। वही बारह वोल्ट दो जगह गया, तेरह नंबर ये पैंतीस पच्चीस आईसी है, पैंतीस पच्चीस आईसी फ्रेंड्स, ये देखिए ये पैंतीस पच्चीस आईसी है, पैंतीस पच्चीस आईसी का बारह नंबर और तेरह नंबर और पंद्रह नंबर पिन और चार सौ इकतीस ट्रांजिस्टर पे बारह वोल्ट, यही यही बारह वोल्ट ये ट्रांजिस्टर तीन सौ सात ड्राइवर ट्रांज, इसको ड्राइवर ट्रांजिस्टर बोलते हैं।
इसको ड्राइवर ट्रांजिस्टर बोलते हैं। ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर का, ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर में भी गया है तीन सौ सत्ताईस और तीन सौ सैंतीस। इधर में एक तीन सौ सत्ताईस, एक तीन सौ सत्ताईस, ये बाहर वाला तीन सौ सैंतीस, ये बाहर वाला तीन सौ सैंतीस। ठीक है फ्रेंड्स, ये बारह वोल्ट इधर भी गया है। इसी के ये देखिए यहाँ पे लाइन पकड़ते पकड़ जाएंगे। ये देखिए ये जंपर, ये जंपर यहाँ आया, इधर से ये, इधर से ये तीन सौ सत्ताईस पे, ठीक है। <clears throat> और दस वोल्ट जो है फ्रेंड्स, बारह वोल्ट का काम यहाँ से ख़त्म, और बारह वोल्ट कहीं नहीं गया है। इस बार ये दस वोल्ट जो है, दस वोल्ट का लाइन पकड़ते पकड़ते आएंगे। ये देखिए ये चार नंबर पिन, पैनल का चार नंबर पिन, चार नंबर पिन से नीचे गया। ये देखिए ये चार नंबर पिन है, चार नंबर पिन से नीचे गया। उसके बाद एक एक अठहत्तर एल जीरो फाइव है इधर, इधर अठहत्तर एल जीरो फाइव है एक, अठहत्तर एल जीरो फाइव का ये दस वोल्ट को वो पाँच वोल्ट पर कन्वर्ट करता है। पाँच वोल्ट बन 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 के ये माइक्रो कंट्रोलर आईसी का बीस नंबर पिन में इन होता है फ्रेंड्स, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर आईसी का बीस नंबर पिन में इन होता है। आप गिनती करके देखना, बीस नंबर पिन में इन होता है। इक्कीस नंबर इसका ग्राउंड है। ओके फ्रेंड्स, दस वोल्ट यहाँ से ख़त्म। दस वोल्ट का कोई काम नहीं है, दस वोल्ट पाँच वोल्ट में कन्वर्ट हो गया। दस वोल्ट कुछ काम नहीं करता है। दस वोल्ट का दस वोल्ट इसलिए बनाया पाँच वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए। ये माइक्रो कंट्रोलर आईसी पाँच वोल्ट में चलता है, ठीक है। बस उसका बाद फ्रेंड्स ये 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 वोल्टेज आपको चेक करना है। जब चार्जर चालू हो जाएगा उसके बाद वोल्टेज निकल गया अठहत्तर बारह से। अठहत्तर बारह से वोल्टेज कहाँ कहाँ जाता है? अठहत्तर बारह से वोल्टेज जाता है आपका ये जो एलईडी जलता है इधर का, ये जो एलईडी जलता है, ठीक है, ये एलईडी में गया है अठहत्तर बारह से वोल्टेज। जब चार्जर चालू हो जाएगा तब अठहत्तर बारह से वोल्टेज एलईडी जलेगा, अठहत्तर बारह से पंखा चलेगा, अठहत्तर बारह से रिले ऑन होगा। तीन जगह अठहत्तर बारह से वोल्टेज गया है, ठीक है। चार्जर आपका चालू नहीं है, क्या करेंगे आप? ये वोल्टेज बारह चेक कीजिए, ये दस वोल्ट बना है कि नहीं, बारह वोल्ट बन रहा है कि नहीं, दस वोल्ट बन रहा है, बारह वोल्ट बन रहा है। चार्जर में लगाया आप, चालू नहीं है। तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ सैंतीस ट्रांजिस्टर चेक कीजिए। अगर चेक करना आपको नहीं आता है, कैसे चेक करेंगे, तो ड्राइवर आप डायरेक्ट चेक कीजिए। ड्राइवर डायरेक्ट कैसे चेक करते हैं, वीडियो पहले भी मैं दे दे चुका हूँ। जब मॉसफेट लगाने का टाइम ड्राइवर चेक करना पड़ता है, ड्राइवर कैसे चेक करते हैं मैं वीडियो दे चुका हूँ वो, ठीक है फ्रेंड्स। ड्राइवर चेक करने का ये इधर ये ऑटो ऑटो कपलर है, बगैर एसी का, सिर्फ डीसी का एक ऑटो कपलर शॉर्ट करके आप उसको चेक कर सकते हैं। ओके, ड्राइवर चेक करेंगे, ड्राइवर में अगर प्रॉब्लम नहीं है तो चार्जर हंड्रेड परसेंट ऑन होगा, ठीक है। ड्राइवर में अगर प्रॉब्लम नहीं है तो स्विचिंग होगा, चार्जर हंड्रेड परसेंट चालू होगा। चालू फिर भी आपको डाउट है, नहीं चालू हुआ आपका, आपको वोल्टेज चेक करना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको वोल्टेज चेक करना है, जहाँ अठहत्तर बारह का इन वोल्टेज, वोल्टेज निकल रहा है क्या, हो सकता है वोल्टेज निकल रहा है अठहत्तर बारह का, लेकिन आपका अठहत्तर बारह से अठहत्तर बारह ही ख़राब हो गया। कैसे रिले ऑन होगा, कैसे पंखा चलेगा, कैसे एलईडी जलेगा, तो कैसे पता चलेगा आपको चार्जर चालू हो गया? पता नहीं चलेगा चार्जर चालू हो गया। आपको वोल्टेज चेक करना है अठहत्तर बारह का इन वोल्टेज। इन कितना होता है, बीस से लेकर पच्चीस तक। यही अठहत्तर बारह का जो इन वोल्टेज है, यही वोल्टेज एक वन के रजिस्टर का थ्रू एल एम तीन सौ चौबीस जो आई सी है, एल एम तीन सौ चौबीस आई सी का चार नंबर पिन में गया है। डायरेक्ट आप बीप साउंड करेंगे तो ये चार नंबर पिन है, ठीक है। ये चार नंबर पिन तीन सौ चौबीस का, ये चार नंबर पिन पिन से यहाँ तक डायरेक्ट बीप का साउंड आएगा, यहाँ तक, ये यहाँ तक। यहाँ पे एक ऑन के रजिस्टर लगाया है, ठीक है। एक ऑन के रजिस्टर लगा के यहाँ पे पासिंग किया, इधर लाइन पकड़ते जाएंगे एकदम डायरेक्ट चला गया, कोई बीच में रजिस्टर वगैरह कुछ नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। वोल्टेज का इतना ही काम है, और वोल्टेज तो नहीं नहीं चाहिए आपको। अगर आपका एम्पियर नहीं आ रहा फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं आ रहा, आप पहले इतना इतना काम सीखिए, उसके बाद क्यों एम्पियर नहीं आ रहा है, उसके बाद वो चार्जर चालू हो रहा है, बंद हो रहा है, क्या करेंगे, बहुत सारा प्रॉब्लम है चार्जर में फ्रेंड्स। पंखा नहीं चल रहा है, पंखा कैसे चलता है, तो उसके बाद रिले ऑन नहीं हो रहा है, रिले का बारह वोल्ट इधर से गया है, ग्राउंड कहाँ से आया है, पूरा आपको धीरे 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 सिखाते जाएंगे। जो जो वोल्टेज के बारे में बताया हम फ्रेंड्स, कहाँ कहाँ कितना वोल्ट होना चाहिए डीसी में, ये वोल्टेज के बारे में आप पढ़िए, ठीक है। दो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार वीडियो देखिए, वोल्टेज का जब आपको याद आ जाएगा उसके बाद ये सब सामान के बारे में बताएंगे फ्रेंड्स। ये अठहत्तर बारह है, ये पैंतीस पच्चीस आई सी है, ये तीन सौ सत्ताईस तीन सौ सैंतीस ट्रांजिस्टर है, <clears throat> इधर एक तीन सौ सैंतीस ट्रांजिस्टर है, इधर एक चार सौ इकतीस ट्रांजिस्टर है, ठीक है फ्रेंड्स। इधर एक और जीनर है, four one four eight zener है। क्या काम है four one four eight zener का काम क्या है, एक ही वीडियो में पूरा बता देंगे तो आप मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, पूरा बताएंगे आपको। एम्पियर क्यों किसी किसी चार्जर में देखना फ्रेंड्स, मॉसफेट लगाया तुरंत एम्पियर उठ गया, क्यों एम्पियर उठ गया, एम्पियर फिक्स क्यों नहीं हुआ। तीन सौ चौबीस का आईसी है एम्पियर फिक्स करने का, लेकिन तीन सौ चौबीस आईसी में वोल्टेज देने पड़ेगा आपको। वो वोल्टेज कहाँ से आता है पूरा वोल्ट बारे में बताएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। आज का वीडियो फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं फिर अगला वीडियो में।